उत्तराखंड के 26 वर्षीय जातक है और भारतीय फौज में नौकरी करते हैं। हथेली भेजी है, उसका विवरण आज हम करेंगे मित्रों। हथेली बहुत शानदार बनी हुई है। सबसे पहले मध्यमा जो उंगली है अत्यधिक लंबाई लिए हुए है, सीधी खड़ी है। ऐसे लोगों को सक्सेस जो है कम प्रयास में मिल जाती है और ऐसे लोगों के पास धन संपत्ति भी अच्छी होती है। गुरु का पर्वत बहुत सॉलिड बना हुआ है और एक क्रॉस का निशान बना हुआ है। तो गुरु पर्वत पे अगर क्रॉस बन जाता है ज्ञानत्व में, गुरुत्व में और धर्म में, ये प्रदत्त करता है व्यक्ति को, बुद्धि बहुत स्ट्रांग हो जाती है और ज्ञान अच्छा मिलता है। अगर हम उसी के उंगली देख रहे हैं, अगर गुरु की हम उंगली को देखें तो गुरु की उंगली भी सीधी खड़ी है और उसके प्रथम पूर्वे में थोड़ी सी गड़बड़ है। यहाँ पर पहला जो पोरवा है वो गड़बड़ हो गया है और इस पर आइलैंड का निशान आ गया है। अब यही आइलैंड का निशान कुछ ये देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन भी क्रिएट कर रहा है और नेगेटिव लाइनें जो हैं वो कुछ नेगेटिव भाव अब नीचे भी उतरेंगे। गुरु के पर्वत पर आप देख पा रहे हैं ये जो है दो रेखाएँ, ये है इनकी ग्रोथ की रेखाएँ। एक नई पिक्चर पे अपन समझते हैं इसको अच्छे से। गुरु पर्वत पर ये जो रेखाएँ आप देख रहे हैं ये है ग्रोथ की रेखाएँ। ये बहुत सुंदर होती हैं और व्यक्ति को जितनी सुंदर होती है उतनी आसानी से व्यक्ति का विकास होता जाता है। गुरु का पर्वत जो केंद्रित भाव है वहाँ से दब गए हैं गुरु, तो थोड़ा सा कमी है। उनके दबने का कारण क्या है? दबने का कारण है ये मंगल, यहाँ बैठे हैं मंगल। अब मंगल ने यहाँ पर एक नकारात्मक रेखा भेजी है, जो यहाँ पर एक जो विष्णु सिंबल बना था शनि के पर्वत पर, उसे काट दिया है इस रेखा ने। ये पारिवारिक क्लेश देती है, दाम्पत्य जीवन में धोखा वो विलंब करती है, शादी अगर होने वाली है तो डिले करती है और दाम्पत्य चल रहा है तो उस उसमें भी उसे भी डिसबैलेंस करती है ये रेखा। ये एक नेगेटिव रेखा है। फिर यहाँ से भी एक रेखा आप देख रहे हैं, यहाँ से निकलकर ये सू ये सूर्य के पर्वत पर पहुँच रही है, यहीं से मंगल की, मंगल पर्वत से राहु की रेखा। ये राहु रेखा बहुत ज़्यादा इनके हाथ में है, एक बौछार का रूप लिया हुआ है। अब पहली जो एक राहु रेखा थी उन उसने इन, ये जो विष्णु सिंबल बना हुआ है इसे काट दिया है शनि पर्वत पर, तो इनकी संपत्ति भी फंसेगी और इनके इनका मन को बेचैन रखेगी। दूसरी लाइन जो है वो देखिए सूर्य पर्वत पर पहुंच गई है और सूर्य पर्वत पर पहुंच कर वहाँ पे भी एक क्रॉस का निशान बना दिया है। पिता का प्रभाव इसमें कम मिलता है, पिता से जो हमें भाव प्राप्त होते हैं उसमें कमी आती है, बच्चे अपने पिता से बहस करने लगते हैं। उसी प्रकार हमें संतानों का सुख नहीं मिलता अगर इस प्रकार का क्रॉस डेवलप हो जाए। और ये क्रॉस भी क्या है, राहु की रेखा का है, जो खतरनाक रेखा है, इसीलिए इस सूर्य के पर्वत को इसने ये दबा दिया है नीचे से। अब अगर सूर्य का पर्वत अगर दब जाता है तो विस्तार नहीं मिलता जीवन में, प्रमोशन में दिक्कत आती है।
पैतृक संपत्ति की रेखा बनी हुई है जो उनको मिलेगी। उंगली सीधी खड़ी है सूर्य की, सूर्य की सीधी खड़ी हुई उंगली व्यक्ति को सम्मान वगैरह सब दिलाती है। प्रथम पूर्वा सुंदर बना है, दूसरा विस्तारित है तो विस्तार इनको मिलेगा मान सम्मान का। बुध का पर्वत एक साधारण अवस्था में आ गया है। मैरिज लाइन भी एक साधारण अवस्था में दिख रही है, जो करीब 25 और 26 के आसपास इनकी शादी होना बता रही है। उसी प्रकार अब देखिए दाम्पत्य सुख में ये जो रेखा है जिसने बेस लाइन को काट दिया है, ये बेस लाइन है और ये कट गई है बेस लाइन, तो यहाँ पर भी दाम्पत्य के प्रभाव कम दिख रहा है। बुध की उंगली सीधी खड़ी है और प्रथम पूर्वे में यहाँ पर एक यव पड़ा हुआ है, तो बुद्धि वाला जो क्षेत्र है वो अभी इनका प्रभावित है वर्तमान में। अब इनके हाथ में जो मुझे सबसे ज़्यादा नकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है वो देखते हैं, आइए शनि का पर्वत। अब शनि के पर्वत पे अगर हम देखते हैं तो एक एक औसत अवस्था के औसत अवस्था के शनि हैं और औसत से थोड़ा सा दब गए हैं। अब इनकी जो लाइन है लक की, ये ये बनी हुई है और ये लाइन जो है ये वीक पड़ गई है। क्यों वीक पड़ गई है? क्योंकि देखिए मित्रों, बहुत ध्यान से देखिए, यहाँ सर एक वक्री रेखा चली है शनि पर्वत से, जिसने पूरा आगे तक जाकर यहाँ तक नष्ट कर दिया है। और देखिए ये बुध पर्वत को भी टच कर रही है, बुध पर्वत को भी यहाँ से दबा दिया है। इस प्रकार ये बुध को भी साधारण अवस्था में इतनी बड़ी वक्री रेखा शनि की, जिसने सूर्य को ग्रस लिया है, जिसने शनि पर्वत को तहस नहस कर दिया है, ये वक्री रेखा काली जो आप देख रहे हैं, जान का खतरा होता है। ये जातक भारतीय फ़ौज में काम करते हैं, तो फ़ौज में जान का रिस्क तो होती ही है, तो ये काली रेखा इनको ज़रूर हटा लेना चाहिए, क्योंकि ये काली रेखा जब तक बनी रहेगी तब तक मन और मस्तिष्क को वो चैन से नहीं रहने देगी। आउटर मंगल इनके अच्छे बने हुए हैं और यहाँ पर भी एक अच्छी पावर की लाइन बनी हुई है। चंद्रमा इनके वीक पड़ गए हैं, यहाँ से थोड़ा सा लटक गए हैं और यहाँ पर भी क्रॉस आ गया है। चंद्रमा एक साधारण स्थिति से नीचे चले गए हैं, जबकि यहाँ पर एक मछली का साइन आप देख सकते हैं। अब इस प्रकार अगर क्रॉस बन जाता है तो चंद्रमा मन पीड़ित हो जाता है और व्यक्ति हर समय ओवर थिंकिंग में चला जाता है। वो ये सोचता है कि वो जो काम कर रहा है वो सही है कि उसमें कुछ चेंजेस लाए, बहुत सारी जगह भ्रमित रहता है, देर से नींद आती है, ओवर थिंकिंग रहती है। प्रथम मणिबंध अगर हम देखें तो प्रथम मणिबंध देखिए इनका ये क्लियर बना हुआ है, साफ़ सुथरा बना हुआ है। दूसरा भी अच्छा बना हुआ, संपत्ति रहने वाली है, लेकिन तीसरा थोड़ा सा गड़बड़ है। तो देखिए यहाँ पे मैरिज के भाव में भी यहाँ पे कमी दिख रही है। यही हमने बुध पर्वत पर भी देखा और यहाँ ये दोनों लाइनों भी बिगाड़ देती हैं दाम्पत्य को, दाम्पत्य सुख में कमी करती है। शुक्र का पर्वत दब गया है, जो बता रहा है कि दाम्पत्य जीवन में यहाँ पे विलंबित होगा या कमी होगी। और ये जो रेखा आप देख रहे हैं ये ऐसी गई है और फिर ऐसी ऐसी, ये ये घोर चिंता की रेखाएं हैं।
ये भी भ्रम को उत्पन्न करती हैं। जिस प्रकार हम सूर्य पर्वत पर देखे हैं, उसी प्रकार शुक्र भी बता रहा है और इस प्रकार यहाँ से उठ गया है, यहाँ से ये दब गया है। जीवन रेखा की जो गति है, आप देख रहे हैं, बहुत सारे कट को लेती हुई बहुत धूमिल अवस्था में केतु तक पहुँच रही है। देखिए, ये रेखा केतु तक पहुँच रही है और एक ऑफशूट निकल के शुक्र पर्वत तक पहुँच रहा है। ये जो शुक्र पर्वत तक पहुँच रहा है, व्यक्ति को फैमिली मैन बनाता है। व्यक्ति अपने परिवार का बहुत ख्याल रखता है, छोटे से छोटे बच्चों का भी दिल से जुड़ा होता है। और ये वाली लाइन बता रही है जो केतु को छू रही है, ये केतु का पर्वत यहाँ बैठते हैं कि इनको नायाब चीज़ें जीवन में निश्चित है, मिलेंगी। अब इस हाथ में जो मुझे सबसे ज़्यादा नकारात्मक जो लगा है वो है इनकी लक लाइन का ही गायब हो जाना। मित्रों, बहुत ध्यान से देखिए, आपको देखिए यहाँ तो इनकी ये लक लाइन बनी है और यहाँ पर एक छवि आपको दिखेगी ऐसी जो पूरी तरह गायब हो गई है। इतनी बड़ी इनकी लक लाइन कब गायब हो गई है इन्हें भी नहीं पता पड़ा है। ये सात आठ दस सालों में ये नकारात्मक चिन्ह पैदा हुए हैं हाथ में। लक लाइन पूरी तरह यहाँ से गायब हो गई है और ऊपर वाली भी अब गायब हो रही है। इस क्या हुआ है, इस वक्री रेखा ने सब पूरे हाथ को डिसबैलेंस कर दिया है। और ये जो रेखा आप देख रहे हैं शुक्र पर्वत से निकलकर केतु को छूती हुई चंद्र की ओर बढ़ रही है, ये एक नकारात्मक रेखा है। इसने केतु को भी डैमेज किया है थोड़ा सा और अब चंद्र को भी इसने ढीला कर दिया है। अंगूठे की अगर बेसलाइन को देखते हैं तो एक मेल चाइल्ड और एक गर्ल चाइल्ड इनको मिलेगी। बीच वाला हिस्सा बहुत अच्छा है, तो शरीर मजबूत है और अपने अधिकारों के प्रति ये सचेत रहते हैं, तर्क शक्ति बेजोड़ है, दूसरा बता रहा है। अब देखिए यहाँ पर बुद्धा आई का डेवलपमेंट हो रहा है और यहाँ पर एक महालक्ष्मी इन्हें प्राप्त होनी ही है। ये ऊपर की जो लाइन आप देख रहे हैं इस प्रकार की, ये भी महालक्ष्मी की ओर इंगित करती है। अंगूठा ऊपर से बहुत अच्छा है और शक्तिशाली व्यक्तित्व को दिखाता है। मंगल लाइन जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो मंगल है ये हमारी सपोर्ट लाइन होती है। ये मंगल का पर्वत है, ये शुक्र का पर्वत है और ये जो मंगल लाइन है ये वीक हो गई है। देखिए इसमें ये डबल डबल हो गई है ये लाइन और इसमें यव भी पड़ गए हैं बहुत ज़्यादा। ये देखिए इतने क्षेत्र में बहुत ज़्यादा ये राहु की रेखाएं हैं। बस इसी का रेमेडी करना है। इनका हाथ अच्छा है बहुत, थोड़ा जल्दीबाजी में निर्णय लेते हैं क्योंकि ये जो दूरी कम है इसलिए बता रही हैं। इंडिपेंडेंट सोच के व्यक्ति हैं बचपन से ये, जब से इन्होंने होश संभाला है, क्योंकि यहाँ पर इनकी माइंड लाइन और जीवन रेखा में बहुत ज़्यादा अंतर है और इस प्रकार अगर अंतर होता है तो व्यक्ति एक स्वतंत्र सोच लेकर पैदा होता है।
इनकी माइंड लाइन भी अभी बहुत अच्छी बनी हुई है। इनकी उम्र है अभी करीब 26 साल, तो 26 साल मैं यहाँ मानता हूँ। जी हाँ, मेरे यहाँ पे यहाँ पे मुझे अभी थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रहा है, यहाँ पे यव के फॉर्मेशंस हैं 26 के आसपास, लेकिन ये 30 तक 29 तक रहेंगे और उसके बाद में फिर लाइन काफ़ी स्मूथ जा रही है। 49 के बाद तो इनका जीवन और स्मूथ होने वाला है। इनको अपना गुस्सा जो है थोड़ा सा कंट्रोल करके रखना चाहिए, क्योंकि जो गुस्से की जो एक एक रेखा, ये हार्ट लाइन है और हार्ट लाइन से कोई भी ऑफशूट अगर निकल कर मंगल पर्वत की ओर जा रहा है तो आप समझ जाइए कि ऐसे व्यक्ति का गुस्सा बहुत तेज़ होता है। तो गुस्सा इनको करना है अपने कंट्रोल, और सूर्य पे जो क्रॉस बन गए हैं, विस्तार नहीं मिलेगा, पिता के साथ संबंध खराब होंगे, प्रमोशन नहीं मिलेगा, बॉसेस के साथ लड़ाई झगड़ा होगा। ये इनका हाथ बता रहा है। ये वक्री रेखा इनके ऊपर जान का खतरा बता रही है और आर्मी में है ये, तो ये रेखा इन्हें ज़रूर हटा लेनी चाहिए। वक्री शनि बहुत ज़्यादा वक्री अवस्था में चले गए हैं। बस इनको दो उपाय दूंगा मैं व्हाट्सएप पे, जीवन इनका अच्छा हो जाएगा। जानकारी आपको अच्छी लगे मित्रों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।